हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज से एक नई सीरीज की शुरुआत हो रही है जिसका आप बहुत लंबे समय से इंतजार कर रहे थे। इससे पहले हमने O LEVEL के लिए M1R5 IT tools, M2R5 web designing और M3R5 Python programming का कंप्लीट कोर्स अपने GyanXp Mobile App पे लॉन्च किया। आप में से बहुत से लोगों ने इसे पसंद किया है और बहुत से लोगों ने बहुत अच्छे अच्छे ग्रेड से अपना O LEVEL एग्जाम घर बैठे क्वालिफाई किया है। आप सभी की रिक्वेस्ट थी कि सर IoT का भी कोर्स लॉन्च कर दिया जाए, तो जी हाँ, आज से इस सीरीज़ के स्टार्ट हो गई है और इस सीरीज़ को हम बहुत अच्छी तरीके से डिटेल में कवर करने वाले हैं। इसमें आपको कंप्लीट कोर्स मिलेगा, Chapter wise, टॉपिक वाइज, हर एक चीज़ें हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे इस कोर्स के अंदर। प्लस कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जिनको हम प्रैक्टिकल के साथ डिस्कस करने वाले हैं। तो हर एक कोर्स में, जैसे कि मैंने पहले भी अपने कोर्सेज में प्रैक्टिकल और थियरी दोनों टॉपिक एक साथ कोर्स में कवर किया, इसी तरह से IoT में भी प्रैक्टिकल और थियरी के टॉपिक्स एक साथ हम कवर करेंगे। तो आप में से जो लोग इंटरेस्टेड हैं, आप हमारे इस कंप्लीट कोर्स को हमारे GyanXp Mobile App से ज्वाइन कर सकते हैं और इसके कुछ डेमो लेक्चर्स आपको हमारे यूट्यूब चैनल GyanXp पे देखने को मिल जाएंगे। तो अभी शुरुआती कुछ क्लासेस होंगी जिनके लेक्चर्स आपको हमारे यूट्यूब चैनल पे भी मिलेंगे, तो आप चाहें तो यहाँ पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो आज इस सीरीज की शुरुआत करने से पहले इसके सिलेबस के बारे में बात करते हैं। तो इसकी ई बुक हमने पूरी कंप्लीट कर ली है, आप देख सकते हैं ये आपकी स्क्रीन पे आ रहा है। ये हमारी ई बुक है IoT means Internet of Things, जो कि O LEVEL के न्यू सिलेबस पे बेस्ड है और यहाँ पे आपको हर एक टॉपिक डिटेल में मिलने वाला है। प्लस इसमें हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आपको टॉपिक्स मिलेंगे। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा और इससे आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। प्लस आपका O LEVEL का प्रैक्टिकल और थियरी दोनों सिलेबस बहुत अच्छी तरीके से हम कवर करने वाले हैं। तो IoT के सिलेबस में टोटल छः यूनिट हैं। Unit number one introduction to internet of things, second unit है things and connections, next unit है unit number three sensors, actuators and micro controller, unit number four में बिल्डिंग IoT applications और यूनिट नंबर फाइव में security and future of IoT ecosystem और unit number six means last unit है सिलेबस की सॉफ्ट स्किल पर्सनालिटी डेवलपमेंट। तो ये सभी यूनिट वन बाय वन एक एक टॉपिक हम कवर करेंगे और इस ई बुक को हमने बहुत अच्छी तरीके से डिज़ाइन किया है। इस ई बुक में आपको कंटेंट हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में एक साथ मिलेगा। इसमें फिगर्स के साथ में और बेसिक एग्जाम्पल के साथ में टॉपिक को बहुत अच्छी तरीके से हमने लिखा है और इसी ई बुक से हम पूरे इस कोर्स को कवर करेंगे। तो आइए अब हम बात करते हैं आज की इस Class में, क्योंकि आज हमारी पहली Class है, तो कौन-कौन से टॉपिक्स हैं जिनको आज की इस Class में हम कवर करेंगे। तो ये हमारा इंडेक्स है। आज हम स्टार्ट करेंगे यूनिट नंबर वन। यूनिट नंबर वन का सबसे पहला टॉपिक आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, introduction overview of internet of things means IoT क्या है, इस बारे में हम बात करेंगे। और इस Class का नेक्स्ट, नेक्स्ट टॉपिक होगा the characteristics of devices and application of IoT ecosystem और लास्ट टॉपिक होगा इस Class का बिल्डिंग ब्लॉक ऑफ IoT।
तीन, तीनों टॉपिक को आज के इस Class में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। और प्लीज़ आप सभी इस Class के बाद हमें फीडबैक कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा। और आप में से जितने लोग इंटरेस्टेड हैं आप हमारी इस कंप्लीट कोर्स को हमारे GyanXp Mobile App पे ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे इस कोर्स के अंदर आपको complete syllabus, video lectures, model papers, e book, practice set, ये सारी चीज़ें आपको इस कोर्स के साथ में दी जाएंगी। प्लस जिस ई बुक से अभी हम इस Class को कंटिन्यू कर रहे हैं ये ई बुक भी आपके कोर्स के साथ में इंक्लूडेड है। तो पहली unit Introduction to Internet of Things, Application, Devices, Protocols and Communication Model, ये काफ़ी बेसिक टॉपिक्स इस पार्टिकुलर यूनिट में दिए गए, बट यहीं से हमारा बेस स्टार्ट होता है। यहाँ से हम समझेंगे कि IoT क्या है या फिर IoT सिस्टम क्या है, IoT टेक्नोलॉजी क्या है, कौन-कौन सी चीज़ें होती हैं, कौन-कौन से कंपोनेंट होते हैं जो IoT सिस्टम या इकोसिस्टम डेवलप करने में हेल्प करते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं introduction means overview of Internet of Things. तो आप सभी एक वर्ड है इंटरनेट जिसके बारे में बहुत अच्छी तरीके से जानते होंगे। इंटरनेट क्या है? इंटरनेट एक ऐसी तकनीक है जिसके माध्यम से हम कम्युनिकेट कर सकते हैं। ऑल ओवर वर्ल्ड किसी के पास भी कोई इन्फॉर्मेशन सेंड करनी है, कोई पिक्चर सेंड करनी है, कोई वॉइस या फिर वीडियो कॉल करना है तो हम इंटरनेट का यूज करके कम्युनिकेट कर सकते हैं, अपने मैसेज को कन्वे कर सकते हैं, ट्रांसमिट कर सकते हैं और एक दूसरे के साथ हम कम्युनिकेट कर पाते हैं रिमोटली। तो सेम इसी मेथड को यूज करते हुए, सेम इसी टेक्नोलॉजी को यूज करते हुए एक नेक्स्ट लेवल की एक टेक्नोलॉजी डेवलप की गई है जिसका नाम है Internet of Things. अभी अगर हम इंटरनेट की बात करें तो अभी क्या होता है, इंटरनेट के माध्यम से मैन टू मैन कम्युनिकेशन होता है। मीन्स एक इंसान दूसरे इंसान के साथ में कम्युनिकेट कर सकता है, अपने मैसेज को ट्रांसमिट कर सकता है। बट अगर हम IoT की बात करें तो यहाँ पे IoT एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जिसमें मशीन आपस में डायरेक्टली कम्युनिकेट कर सकते हैं बिना किसी इंसान की हेल्प के। जैसे एक कोई मशीन है, दूसरे मशीन के साथ कोई इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहते हैं या फिर उसके साथ में कुछ कम्युनिकेशन स्टैब्लिश करना चाहते हैं, तो वो मशीन किसी भी इंसान के रिक्वायरमेंट के बिना वो आपस में कम्युनिकेट कर सकते हैं। और इसी तरह की जो टेक्नोलॉजी है इसको हम बोलते हैं IoT, Internet of Things. तो जैसा कि इसका नाम है इंटरनेट, तो इंटरनेट आप सभी जानते हैं एक नेटवर्क है, एक ग्लोबल नेटवर्क है जिससे हम इंफॉर्मेशन को शेयर करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। और यहाँ पे थिंग्स का मतलब है वो सारी चीज़ें जिनको हम इंटरनेट के साथ में जोड़ सकते हैं, इंटरनेट के साथ में हम कनेक्ट कर सकते हैं ताकि वो आपस में कम्युनिकेट कर पाएँ, अपनी इंफॉर्मेशन को एक दूसरे के साथ में साझा कर पाएँ या शेयर कर पाएँ। तो ये हो गया थिंग्स। थिंग्स में कोई भी चीज़ हो सकती है। आपके घर के सारे अप्लाइंसेस जैसे कि आपका एसी, वॉशिंग मशीन, फ्रिज या फिर ओवन या फिर आपका सिक्योरिटी सिस्टम, आपके घर में लगे हुए कैमरे, इस तरह के जितने भी गैजेट्स या फिर डिवाइसेस हैं जिनको हम इंटरनेट के माध्यम से कनेक्ट कर सकते हैं, वो IoT में थिंग्स के रूप में जाने जाते हैं। मीन्स उनको हम थिंग्स बोलते हैं। और यहाँ पे थिंग्स वर्ड इसी वजह से दिया गया है क्योंकि अलग-अलग तरह के कंपोनेंट्स, मशीनरीज और इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स या फिर जो हमारे इक्विपमेंट्स होते हैं या इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट जिनको हम अपने घर पे इस्तेमाल करते हैं, उन सभी को इसके माध्यम से कनेक्ट किया जा सकता है।
और इनको रिमोटली कहीं से भी कंट्रोल किया जा सकता है। ये आपस में एक दूसरे के साथ में कम्युनिकेट कर सकते हैं। इसमें सेंसर बेस्ड devices होते हैं जिसके बारे में हम आगे डिटेल में बात करेंगे। तो अगर हम एक सिंपल से डेफिनेशन की बात करें, जैसे कि O LEVEL का एग्जाम का पेपर पैटर्न चेंज हो चुका है, अभी आपको डिस्क्रिप्टिव आंसर्स नहीं लिखने होंगे, सिर्फ 100 एमसीक्यूज आएंगे। तो खास तौर पे उन छोटे-छोटे पॉइंट्स पे हमें फोकस करना है इस पूरे कोर्स में जहां से एमसीक्यूज क्वेश्चंस बन सकते हैं या फिर पूछे जा सकते हैं। तो अगर एक सिंपल सी IoT के डेफिनेशन की बात करें तो यहाँ पे मैंने इसके डेफिनेशन लिखी हुई है बहुत बेसिक लैंग्वेज में, और इसका इंग्लिश वर्जन आपको नीचे मिल जाएगा। तो हर एक टॉपिक के बारे में हमने हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में डिटेल में लिखा है। तो Internet of Things, जिसको हम शॉर्ट में बोलते हैं IoT, इंटरकनेक्टेड कंप्यूटिंग उपकरणों मीन्स devices, मैकेनिकल और डिजिटल मशीनों, वस्तुओं, इसमें वस्तु भी शामिल हो सकता है। इसी वजह से यहाँ पे Internet of Things में थिंग्स का मतलब क्या है, इसमें मशीन भी हो सकती हैं, इसमें मैकेनिकल कंपोनेंट्स भी हो सकते हैं, devices हो सकते हैं, इसमें जानवरों को भी शामिल किया गया है और इसमें लोगों को भी शामिल किया गया इस पूरे सिस्टम में, जो इंटरनेट से जुड़ सकते हैं और एक दूसरे के साथ में इंफॉर्मेशन को शेयर कर सकते हैं, साझा कर सकते हैं। तो वस्तुओं, जानवरों या लोगों की एक प्रणाली है जो विशिष्ट पहचानकर्ताओं के साथ प्रदान की जाती है ताकि उनको इंटरनेट पे यूनिकली आइडेंटिफाई किया जा सके। कैसे करते हैं हम आगे की क्लासेस में बात करेंगे। मानव और मशीन या फिर मानव से कंप्यूटर इंटरेक्शन की आवश्यकता के बिना नेटवर्क पर डेटा स्थानांतरित करने की क्षमता प्रदान करती है। मीन्स यहाँ पे एम टू एम कम्युनिकेशन होता है। IoT में क्या होता है, मशीन टू मशीन कम्युनिकेशन होता है। और सिर्फ इंटरनेट की बात करें तो यहाँ पे क्या होता है, ह्यूमन टू ह्यूमन कम्युनिकेशन होता है, इंसान से इंसान के बीच में कम्युनिकेशन होता है। और अगर IoT टेक्नोलॉजी की बात करें तो यहाँ पे मशीन टू मशीन कम्युनिकेशन होता है। यहाँ पे इंसानों की ज़रूरत ना के बराबर होती है, या फिर वो चाहे तो इसमें इन्वॉल्व हो सकते हैं। अगर वो यहाँ पे इन्वॉल्व नहीं होना चाहते हैं तो एक मशीन दूसरी मशीन के साथ में रिक्वायरमेंट होने पे वो डायरेक्टली इंफॉर्मेशन को साझा या शेयर कर सकती है। तो ये हो गया सिंपल सी डेफिनेशन IoT की। उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। किसी भी टॉपिक से रिलेटेड अगर आपको कोई क्वेश्चन है या क्वेरी है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, या फिर आप अगर आपने हमारा पेड कोर्स ज्वाइन किया हुआ है तो GyanXp Mobile App में जैसे ही आप हमारे कोर्स को ज्वाइन करते हैं आपको स्पेशली एक अलग से ग्रुप में ऐड किया जाता है। आप अपने ग्रुप में उस टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन डाल सकते हैं, उसको रिजॉल्व किया जाएगा, आपको आ, उसके उससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन को प्रोवाइड किया जाएगा। तो नेक्स्ट टॉपिक है characteristics of devices and application in IoT ecosystem. वो कौन-कौन से devices हैं, उनकी क्या विशेषताएं होनी चाहिए, उनके क्या applications होते हैं जिनको हम IoT इकोसिस्टम में जोड़ सकते हैं।
तो अगर हम सिंपल सी बात करें तो IoT इकोसिस्टम में उपयोगकर्ता नेटवर्क पर सूचना भेजने और प्राप्त करने के लिए उपकरणों को आदेश या अनुरोध भेजने के लिए स्मार्ट उपकरणों जैसे स्मार्टफोन, टैबलेट, सेंसर आदि का उपयोग करता है। मीन्स यहाँ अगर इस पर्टिकुलर इकोसिस्टम में, मीन्स IoT इकोसिस्टम में हम डिवाइसेस को कनेक्ट करना चाहते हैं तो इसमें स्मार्टफोन भी हो सकते हैं, टैबलेट भी हो सकते हैं और ख़ास तौर पे इस पूरी टेक्नोलॉजी में सेंसर्स का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है ताकि कोई भी इन्वायरमेंट में अगर हमें कोई इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करनी है तो वो सेंसर के माध्यम से इन्फॉर्मेशन को कलेक्ट किया जा सकता है और फिर उसे प्रोसेस करके एक मशीन से दूसरी मशीन पे एज पर रिक्वायरमेंट उसे सेंड किया जा सकता है। तो यहाँ पे स्मार्टफोन, टैबलेट, सेंसर्स का इस्तेमाल किया जाता है। स्मार्टफोन या फिर टैबलेट का इस्तेमाल करते हैं उन IoT सिस्टम के कनेक्टेड डिवाइसेस को मॉनिटर करने के लिए या फिर उनको इंस्ट्रक्शंस भेजने के लिए इनका इस्तेमाल किया जाता है। ओके, डिवाइस प्रतिक्रिया करते हैं और विश्लेषण के बाद नेटवर्क के माध्यम से उपयोगकर्ता को सूचना वापस भेजने का आदेश देता है। तो इस IoT इकोसिस्टम में जो सेंसर्स होते हैं वो आ, कुछ डेटा कलेक्ट करते हैं इन्वायरमेंट से और फिर उसे अपने हार्डवेयर कंपोनेंट मींस जो प्रोसेसर होता है उस IoT डिवाइस का उसके पास भेजा जाता है और फिर सेंसर के द्वारा भेजी गई इंफॉर्मेशन को प्रोसेस किया जाता है प्रोसेसर के द्वारा और फिर फर्दर उसे कहाँ पे भेजना है ये भी खुद कौन डिसाइड करता है, प्रोसेसर, और एज पर रिक्वायरमेंट उस डेटा को उस पर्टिकुलर डिवाइस के पास भेज दिया जाता है। तो अब हम बात कर लेते हैं IoT उपकरणों की मूलभूत विशेषताएं, means the fundamental characteristics of IoT devices. इसकी कौन-कौन सी विशेषताएं हैं, तो इनको पांच अलग-अलग कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। जो IoT डिवाइसेस या कंपोनेंट्स होती हैं उनकी पांच अलग-अलग विशेषताएं होती हैं। सबसे पहली विशेषता क्या है, डायनेमिक और सेल्फ एडॉप्टिव। नेक्स्ट है सेल्फ कॉन्फ़िगर, इंटरऑपरेबल संचार प्रोटोकॉल, विशिष्ट पहचान मीन्स यूनिक आइडेंटिटी, सूचना नेटवर्क एवं एकीकृत means integrated into information network. इसके बारे में आगे हम डिटेल में बात करते हैं। तो डायनेमिक और सेल्फ एडॉप्टिव ये क्या है, इस बारे में थोड़ी सी डिस्कशन कर लेते हैं, ये होता क्या है। तो डायनेमिक जैसा कि आ, लिखा गया है वर्ड डायनेमिक मीन्स ये अपने आ, वातावरण या फिर इन्वायरमेंट के अनुसार इसमें बदलाव कर सकते हैं, उसके हिसाब से ये अपने आप को चेंज कर सकते हैं, मीन्स ये डायनेमिक। तो IoT डिवाइस डायनेमिक रूप से संवेदी मीन्स क्या होते हैं, सेंस्ड इन्वायरमेंट, संवेदी वातावरण, सेंस्ड इन्वायरमेंट, उनकी ऑपरेशन कंडीशन और उपयोगकर्ता के संदर्भ के साथ अनुकूलन कर सकते हैं और ज़रूरत के अनुसार कार्रवाई कर सकते हैं। उदाहरण के लिए निगरानी सिस्टम मीन्स सर्वलाइंस सिस्टम। जो सर्वलाइंस सिस्टम होता है एक तरह का सिक्योरिटी सिस्टम होता है, जैसे कि हम होम सिक्योरिटी के लिए कोई सिक्योरिटी सिस्टम लगाते हैं तो यहाँ पे कई सारी चीज़ें हो सकती हैं सिक्योरिटी सिस्टम में, जैसे कि यहाँ पे फायर अलार्म्स हो सकते हैं, कैमरे हो सकते हैं। अगर कोई ऐसा पर्सन जो लगता है कि कुछ गलत एक्टिविटी कर रहा है तो हमारे जो लगे हुए कैमरे होते हैं उसकी एक्टिविटीज़ को मॉनिटर करते हैं और जो ऑनर होता है उसके पास उसको रिपोर्ट करते हैं और अपने साथ कनेक्टेड उस पूरे IoT सिस्टम में, उस IoT सर्विलांस सिस्टम में कनेक्टेड जितने भी डिवाइसेस होते हैं उन सभी को अलर्ट करते हैं, उन्हें एक्टिवेट करते हैं ताकि उस पर्सन को प्रॉपर तरीके से उसके मोमेंट को मॉनिटर किया जा सके। तो एक डायनेमिक रूप से ये अपने आप में जैसी रिक्वायरमेंट होती है, इन्वायरमेंट में जिस तरह के बदलाव की ज़रूरत होती है उस उस हिसाब से अपने आप में परिवर्तन कर लेते हैं या फिर उसके हिसाब से वो अपने आप को चेंज कर सकते हैं। तो ये होता है डायनेमिक एंड सेल्फ एडाप्टिव, जैसे कि पहले इसकी प्रॉपर्टी एप्लीकेशन मींस कैरेक्टरिस्टिक्स है। नेक्स्ट है सेल्फ कॉन्फ़िगर। ये डिवाइसेस अपने आप को खुद से कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। जैसे कोई नया डिवाइस अगर हमारे इकोसिस्टम में ऐड हो रहा है IoT इकोसिस्टम में, तो अपने आप को खुद वहाँ पे कनेक्ट कर लेगा, खुद से सेल्फ वो कॉन्फ़िगर कर लेगा, अपने आप को उससे जोड़ लेगा उस नेटवर्क से। या फिर अगर उस सिस्टम के कनेक्टेड डिवाइसेस में किसी भी तरह का कोई अपडेट आता है तो अपने सॉफ्टवेयर को भी सेल्फ अपडेट कर लेते हैं। यहाँ पे किसी भी पर्सन की रिक्वायरमेंट नहीं होती। अगर कोई नया सॉफ्टवेयर अपडेट आता है तो अपने आप को खुद से अपडेट कर सकते हैं, मीन्स वो सेल्फ कॉन्फ़िगर कर सकते हैं, सेल्फ अपडेट कर सकते हैं। इसमें किसी भी पर्सन या इंसान की रिक्वायरमेंट नहीं होती। तो इसको मैंने यहाँ पे दो पॉइंट्स में लिखा है। IoT डिवाइस उपयोगकर्ता के न्यूनतम हस्तक्षेप के साथ सॉफ्टवेयर को अपग्रेड करने में सक्षम है, अपने आप को अपग्रेड कर सकते हैं। जैसे ही वो इंटरनेट से जुड़ते हैं अपने आप को अपडेट करना स्टार्ट कर देते हैं और अपडेट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए आपने एक सिक्योरिटी सिस्टम के लिए अपने घर पे एक कैमरा लगा लगाया हुआ है, वाईफाई कैमरा, और अगर वाईफाई कैमरे का सॉफ्टवेयर अपडेट होता है, क्योंकि जाहिर सी बात है हम अपने सॉफ्टवेयर को अप टू डेट रखना चाहते हैं, तो वैसे ही जो कैमरे होते हैं या फिर जो भी हमारे IoT डिवाइसेस हैं उनके जो सॉफ्टवेयर्स होते हैं, जब भी वो इंटरनेट के साथ कनेक्ट होते हैं तो उन सॉफ्टवेयर में अगर कोई भी अपडेट आता है तो अपने आप को वो अपडेट कर सकते हैं ऑटोमेटिक, किसी भी बिना पर्सन के इंटरफेरेंस के। नेक्स्ट देखिए, IoT डिवाइस नेटवर्क को भी सेटअप कर सकते हैं। अगर कोई नया डिवाइस उस नेटवर्क में जुड़ना चाहता है तो ऑटोमेटिक वो अपने आप को कॉन्फ़िगर करके उस नेटवर्क से जुड़ सकता है। मीन्स एक नया डिवाइस आसानी से जोड़ा जा सकता है। उदाहरण के लिए जब भी मुफ्त वाईफाई मीन्स फ्री वाईफाई की सुविधा होगी, एक डिवाइस अपने आप को आसानी से उस पर्टिकुलर नेटवर्क में जुड़ सकता है, जोड़ा जा सकता है। जैसे मान लीजिए आपने कुछ वाईफाई कैमरे खरीदे, आपने दो वाईफाई कैमरे खरीदे और अपने घर पे लगा रखे, एक और वाईफाई कैमरे आपने बाद में परचेज किया, जैसे आप चाहेंगे तो उसे अभी आप उसी सेम नेटवर्क से कनेक्ट कर सकते हैं। तो इस तरह से कभी भी इस IoT सिस्टम में किसी भी नए डिवाइस को ऑटोमेटिक कॉन्फ़िगर किया जा सकता है या फिर उसे जोड़ा जा सकता है।
नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक्स है इंटरऑपरेबल संचार प्रोटोकॉल्स। मीन्स जो IoT डिवाइसेस होते हैं उनके आर्किटेक्चर डिफरेंट डिफरेंट टाइप के हो सकते हैं, बट वो सभी एक दूसरे के साथ में कनेक्ट हो सकते हैं। इनके नेटवर्क भी अलग अलग हो सकते हैं, बट ये सभी एक दूसरे के साथ में कम्युनिकेट कर सकते हैं, एक दूसरे के साथ में इंफॉर्मेशन को शेयर कर सकते हैं। तो यहाँ पे इन दो लाइंस में देखिए, IoT विभिन्न आर्किटेक्चर के उपकरणों को एक दूसरे के साथ भिन्न नेटवर्क के साथ संचार करने की अनुमति देता है। अगर नेटवर्क अलग अलग है या फिर उनका आर्किटेक्चर अलग अलग है, तब भी वो आपस में जुड़ सकते हैं और इंफॉर्मेशन को शेयर कर सकते हैं। उदाहरण के लिए किसी भी कंपनी का स्मार्टफोन विभिन्न निर्माता के स्मार्टफोन, एसी, स्मार्ट टीवी को नियंत्रित करने में सक्षम है। आज के डेट में आप जानते हैं बहुत सारे स्मार्ट टीवी मार्केट में रहते हैं, स्मार्ट एसीज भी आ रहे हैं और ये सिर्फ IoT के पार्ट्स हैं। ये सब क्या है, IoT के पार्ट्स हैं। इनको फ्यूचर में बहुत बड़े लेवल पे IoT का इम्प्लीमेंटेशन होने वाला है और जिसमें इनका बहुत अच्छी तरीके से इस्तेमाल किया जाएगा। तो ये बेस लेवल है जो भी आपको मार्केट में स्मार्ट एसी या फिर स्मार्ट टीवी दिखते हैं, तो ये आने वाली जो दिन होंगे इसमें कहीं ना कहीं इनको बहुत अच्छी तरीके से हम इनको यूज कर पाएंगे। कुछ और भी इनके एप्लीकेशंस होंगे जिनको हम रिमोटली कंट्रोल कर सकते हैं। आप घर से बाहर अपने एसी को ऑन कर सकते हैं या फिर ऑफ कर सकते हैं या फिर उसके टेम्परेचर को कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें क्या हैं, IoT से रिलेटेड हैं। तो ये अलग अलग कंपनीज इनको बनाती हैं, बट एक दूसरे के साथ अच्छी तरीके से कनेक्ट हो सकते हैं और इन्फॉर्मेशन को शेयर कर सकते हैं, फिर साझा कर सकते हैं। नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक्स देखिए, विशिष्ट पहचान। आप सभी जानते होंगे जब भी हम अपने किसी भी डिवाइस को इंटरनेट से कनेक्ट करते हैं तो सभी डिवाइसेस में एक आईपी एड्रेस होता है और आईपी एड्रेस एक यूनिक एड्रेस होता है ताकि इंटरनेट पर उन डिवाइसेस को यूनिकली आइडेंटिफाई किया जा सके। तो यहाँ पे भी एक नेटवर्क है जिसके माध्यम से डिवाइसेस आपस में एक दूसरे के साथ कनेक्ट होते हैं इस नेटवर्क से। तो जाहिर सी बात है हर एक डिवाइस को यूनिकली आइडेंटिफाई करने के लिए उनके पास एक आईपी एड्रेस होना चाहिए जो कि एक यूनिक आईपी एड्रेस होना चाहिए। तो यहाँ पे विशिष्ट पहचान मीन्स यूनिक आइडेंटिटी। जो डिवाइस इंटरनेट से जुड़े होते हैं उनकी विशिष्ट पहचान एक यूनिक आइडेंटिटी होती है, यानी आईपी एड्रेस, जिसके जरिए उन्हें पूरे नेटवर्क में पहचाना जा सकता है, आइडेंटिफाई किया जा सकता है। नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक्स देखिए, सूचना नेटवर्क में एकीकृत। IoT डिवाइस अन्य कनेक्टेड डिवाइस के साथ कुछ जानकारी साझा करने के लिए नेटवर्क से जुड़े होते हैं, क्योंकि ताकि वो अपनी इंफॉर्मेशन को एक दूसरे के साथ में साझा कर सकें या फिर शेयर कर सकें। उपकरणों को अन्य उपकरणों द्वारा नेटवर्क में गतिशील रूप से खोजा जा सकता है। उदाहरण के लिए यदि किसी उपकरण में वाईफाई कनेक्टिविटी है तो वह वाईफाई कनेक्टिविटी वाले अन्य आसपास के उपकरणों में दिखाई देता है।
ये सारी चीज़ें आप प्रैक्टिकली जानते होंगे, जैसे आप अपने मोबाइल फ़ोन में वाईफाई का इनेबल करते हैं तो आप देखते हैं अगर उस एरिया में कहीं पे भी वाईफाई है तो वाईफाई नेटवर्क आपको दिखाई पड़ता है। अगर वो प्राइवेट है तो आपको उसकी पासवर्ड की रिक्वायरमेंट होती है, देन आप उसे कनेक्ट कर सकते हैं। अगर फ्री वाईफाई है तो आप उसे टैप करके कनेक्ट कर सकते हैं। तो ये बेसिक इसका फीचर होता है और ये सारे फीचर्स IoT कंपोनेंट्स या डिवाइसेस में होते हैं। तो इंटीग्रेटेड इनटू इंफॉर्मेशन नेटवर्क, ये इसकी पांचवी कैरेक्टरिस्टिक्स है IoT डिवाइसेस की। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा बिल्डिंग ब्लॉक ऑफ IoT। अगर हम एक IoT डिवाइस डेवलप करना चाहते हैं तो उसमें कौन-कौन से बेसिक कंपोनेंट होते हैं। जिस तरह से हमारे किसी कंप्यूटर सिस्टम में कुछ बेसिक कंपोनेंट क्या होते हैं, इनपुट आउटपुट होता है, प्रोसेसिंग यूनिट मीन सीपीयू होता है, और इसके बाद यहाँ पे आउटपुट होता है, मेमोरी होता है। तो ये बेसिक कंपोनेंट्स होते हैं। इसी तरह से IoT जो डिवाइसेस होते हैं उनका भी एक बेसिक आर्किटेक्चर होता है, एक डायग्राम है जिसके माध्यम से हम समझेंगे इसमें कौन-कौन से बेसिक कंपोनेंट्स होते हैं जो हर एक IoT सिस्टम में आपको देखने को मिलेंगे। तो IoT सिस्टम की बात करें तो इसमें मुख्यतः इसको चार अलग-अलग भागों में बांटा गया है, सेंसर, प्रोसेसर, गेटवे और एप्लीकेशन। ये चार मुख्य कंपोनेंट होते हैं किसी भी IoT डिवाइसेस के। अब यहाँ से एमसीक्यू क्वेश्चन में पूछा जा सकता है कि इनमें से कौन सा भाग IoT का हिस्सा नहीं है या फिर इनमें से कौन सा IoT डिवाइस का हिस्सा है। तो आपको याद रखना है सेंसर, प्रोसेसर, गेटवे और एप्लीकेशन, ये चार मुख्य भाग होते हैं किसी भी IoT डिवाइस के। आगे हम इनके बारे में डिटेल में बात करेंगे कि एप्लीकेशन क्या करता है, गेटवेज का क्या इस्तेमाल होता है, प्रोसेसर्स का क्या इस्तेमाल होता है और सेंसर का क्या इस्तेमाल होता है। तो सबसे शुरुआत होती है, अगर हम इसमें इसकी नंबरिंग करें, इसकी ऑर्डर करें, तो ये सबसे बेस होता है, बेस लेवल होता है आ, सेंसर, इसके बाद आता है प्रोसेसर, इसके बाद आता है गेटवे और एप्लीकेशन चौथे लेवल पे होता है। अब अगर हम यूज़र पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो यूज़र यहाँ से इंटरेक्ट करता है एप्लीकेशन से। इसको कुछ इस तरह से समझ लीजिए, मान लीजिए आपके घर पे एक स्मोक सेंसर लगा हुआ है, एक फायर अलार्म सिस्टम लगा हुआ है और उसमें एक स्मोक सेंसर होगा ताकि अगर धुआं आता है तो वो पहले आ, उसको डिटेक्ट करेगा। उसके बाद जैसे उसको कोई इस तरीके की एक्टिविटी सेंस करता है तो सेंसर उसे सेक्स, सेंस करने के बाद किसको भेजेगा, प्रोसेसर को। प्रोसेसर उसे प्रोसेस करेगा और उस इंफॉर्मेशन को गेटवे के माध्यम से अलग-अलग कनेक्टेड डिवाइस के पास जहां भी उस इंफॉर्मेशन को शेयर करना है वहां पर वो भेज देगा। तो सेंसर का मुख्य काम क्या होता है, इन्वायरमेंट से डेटा या इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करना। प्रोसेसर का काम होता है सेंसर के द्वारा कनेक्ट, जो भी कलेक्ट की गई इंफॉर्मेशन होती है उसको प्रोसेस करना। और गेटवे का काम होता है उसे अलग-अलग डिवाइसेस पे या फिर यूज़र के इंटरफेस तक भेजना।
और इंटरफेस में क्या क्या हो सकता है? ये मोबाइल एप्लीकेशंस भी हो सकते हैं या फिर वेब एप्लीकेशंस हो सकते हैं, जिनके माध्यम से उस IoT डिवाइस को या फिर उस IoT सिस्टम को कंट्रोल किया जाता है, मैनेज किया जाता है। तो इसके लिए हम एप्लीकेशंस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर हम मोबाइल फ़ोन्स के माध्यम से उसे कंट्रोल करना चाहते हैं, मॉनिटर करना चाहते हैं, तो एप्लीकेशन, मोबाइल एप्लीकेशन का इस्तेमाल करेंगे। और अगर हम इंटरनेट के माध्यम से वेब एप्लीकेशन का इस्तेमाल करते हैं, मींस वेबसाइट के माध्यम से अगर आप अपने IoT इकोसिस्टम को मॉनिटर या कंट्रोल करना चाहते हैं, तो उसके लिए वेबसाइट्स का भी इस्तेमाल किया जाता है, उसको हम बोलते हैं वेब एप्लीकेशन। तो सबसे पहला है सेंसर। कई अलग अलग तरह के सेंसर्स आते हैं, आप सभी जानते होंगे। टेम्परेचर सेंसर आता है या फिर बहुत अलग अलग तरह के सेंसर्स होते हैं। जैसे वाटर की क्वालिटी को मेजर करना है तो उसके लिए भी अलग सेंसर आपको मिलेगा, नमी के लिए अलग से सेंसर मिलता है, गैस अलग से सेंसर्स आते हैं गैस को सेंस करने के लिए। तो हर एक काम के लिए लगभग आपको बहुत सारे अलग अलग तरीके के सेंसर्स मिल जाएंगे। कौन कौन से सेंसर्स होते हैं, किस तरह से काम करते हैं, इसको हम आगे आने वाली क्लासेस में डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो उस टाइम पे हम बताएंगे कौन कौन से सेंसर्स हैं और कौन से सेंसर का क्या नाम होता है, उसका क्या काम होता है। तो अभी के लिए आप सिंपल से एक ये समझ लीजिए, अपने दिमाग में बिठा लीजिए कि सेंसर एक ऐसा छोटा सा डिवाइस है जो अलग अलग काम को करने के लिए डिज़ाइन किया गया है। अगर वो गैस सेंसर होगा तो किसी भी गैस लीक होने पे उस वो सेंस कर सकता है और उससे रिलेटेड इंफॉर्मेशन को अपने IoT सिस्टम को भेज सकता है। अगर पानी की गुणवत्ता की बात करें तो एक ऐसा सेंसर होगा जो वाटर क्वालिटी को चेक करेगा और उसकी रीडिंग को अपने इकोसिस्टम में मींस IoT सिस्टम में भेज देगा। अगर नमी सेंसर सिस्टम की बात करें, जो सेंसर होता है वो नमी के लेवल को टेस्ट करेगा और जो भी नमी लेवल होगा उसकी रीडिंग को अपने IoT डिवाइसेस को भेज देगा। तो ये कुछ सेंसर्स होते हैं। तो सेंसर सबसे बेस यूनिट होता है। सेंसर किसी भी IoT डिवाइस के फ्रंट एंड यूनिट होते हैं, ये सबसे पहले होते हैं। ये सबसे पहले इंफॉर्मेशन को उस IoT सिस्टम में सबसे पहले इंफॉर्मेशन किसके द्वारा कलेक्ट की जाती है? सेंसर के द्वारा। IoT का उपयोग करके समाधान बनाने के लिए, मींस कोई भी सोल्यूशन बनाने के लिए सेंसर महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। किसी भी IoT डिवाइस को डेवलप करने के लिए सेंसर्स का सबसे मेन रोल होता है। इसका मुख्य कार्य है परिवेश, मीन इन्वायरमेंट से आवश्यक डेटा या फिर इंफॉर्मेशन कलेक्ट करना या प्राप्त करना, इसे आगे डेटाबेस या प्रोसेसिंग सिस्टम तक पहुंचाना। अगर उस इंफॉर्मेशन को हमें लगता है कि हम इसको कहीं डेटाबेस में सेव कर सकते हैं या फिर करने की ज़रूरत है, उसको हम आगे फर्दर कहीं एनालाइज करेंगे और उसके बेसिस पे हम कुछ रीडिंग जनरेट करेंगे, तो उसे हम डेटाबेस में सेव भी कर सकते हैं। और अगर हमें लगता है कि रियल टाइम पे हमें उस सेंसर द्वारा दी गई इंफॉर्मेशन को प्रोसेस करना है ताकि कुछ और डिसीजन IoT सिस्टम के द्वारा लिए जा सकें, तो उस इंफॉर्मेशन को जो सेंसर के द्वारा भेजी जा रही रीडिंग्स हैं उनको प्रोसेसर के द्वारा प्रोसेस किया जा सकता है, उसको आगे उस पर डिसीजंस लिए जा सकते हैं उस IoT डिवाइस के माध्यम से।
तो सेंसर एक छोटा सा यूनिट, एक डिवाइस है जो हमारे इन्वायरमेंट से डेटा या इंफॉर्मेशन को कलेक्ट कर सकता है। अब सेंसर देखिए कई अलग अलग सेक्टर्स में इस्तेमाल किए जाते हैं, जैसे चिकित्सा या फिर मेडिकल सेक्टर में, औद्योगिक, परिवहन, कृषि, आपदा रोकथाम, पर्यटन, क्षेत्रीय व्यवसाय और भी अन्य सेक्टर्स में सेंसर्स का इस्तेमाल किया जाता है। जो सेंसर वास्तविक समय डेटा एकत्रित करते हैं, मींस रियल टाइम में इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करते हैं और उसे एक प्रोसेसिंग डिवाइस या फिर हमारे डेटाबेस में स्टोर कर सकते हैं। तो ये हो गया सबसे पहला भाग हमारे IoT डिवाइस का सेंसर। नेक्स्ट देखिए प्रोसेसर। प्रोसेसर जैसे हमारे सीपीयू होते हैं, मींस सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होता है, उसी तरह से IoT डिवाइस में प्रोसेसर भी एक इसका मस्तिष्क होता है, मींस मेन भाग होता है जो डेटा या इंफॉर्मेशन को प्रोसेस कर सकता है, उसे उस डेटा को इंफॉर्मेशन में कन्वर्ट करने का काम करता है। तो प्रोसेसर IoT प्रणाली या सिस्टम का मस्तिष्क होता है, मींस उसका माइंड होता है, ब्रेन होता है, जिसका मुख्य काम सेंसर द्वारा एकत्र किए गए डेटा को प्रोसेस करना और उन्हें कुछ सार्थक जानकारी में बदलना या क्लाउड या ट्रांसमिट करना, मींस क्लाउड पर स्टोर करना या फिर उसे किसी दूसरी डिवाइस के पास में ट्रांसमिट करना या भेजना। IoT प्रणाली में लगे प्रोसेसर को एप्लीकेशन द्वारा आसानी से नियंत्रित किया जा सकता है। जो हमारे IoT एप्लीकेशंस होते हैं जिनको हम मोबाइल फ़ोन में इंस्टॉल करके अपने IoT डिवाइस को मॉनिटर या कंट्रोल करते हैं, उसके माध्यम से हम इंस्ट्रक्शंस दे सकते हैं अपने प्रोसेसर को, उस डिवाइस के प्रोसेसर को कि आगे उसे क्या करना है, कौन से एक्टिविटी एग्जीक्यूट करनी है, कौन सा प्रोसेस एग्जीक्यूट करना है। ये सारी चीज़ें हम एप्लीकेशन के द्वारा भी आसानी से कंट्रोल कर सकते हैं या फिर नियंत्रित कर सकते हैं। प्रोसेसर का एक और महत्वपूर्ण कार्य होता है डेटा को सुरक्षित करने के लिए डेटा का इनक्रिप्शन और डिक्रिप्शन, क्योंकि जाहिर सी बात है जो हमारा डेटा है वो कहीं ना कहीं एक सेंसिटिव इंफॉर्मेशन हो सकती है, तो उसे इनक्रिप्ट या डिक्रिप्ट करना भी ज़रूरी है। अगर इनक्रिप्टेड फॉर्म में कोई डेटा है उसे इंफॉर्मेशन निकालनी है तो उसे डिक्रिप्ट करना होगा, और अगर हम उसे डेटा उस डेटा को किसी दूसरे डिवाइस के पास भेजना चाहते हैं तो उसको सिक्योर बनाने के लिए भेजने से पहले उसे क्या करना पड़ेगा, इनक्रिप्शन करना पड़ेगा। तो ये काम भी कौन कर सकता है, प्रोसेसर करता है। तो यहाँ से एक एमसीक्यू क्वेश्चन बन सकता है कि IoT सिस्टम में इनक्रिप्शन और डिक्रिप्शन का कार्य किसके द्वारा किया जाता है, निम्नलिखित में से किसके द्वारा किया जा सकता है। तो ये प्रोसेसर करता है। IoT सिस्टम में लगा हुआ प्रोसेसर डेटा को इनक्रिप्ट या फिर डिक्रिप्ट करता है। तो ये हो गया प्रोसेसर। नेक्स्ट है गेटवे। गेटवे का मुख्य कार्य क्या होता है, एक IoT डिवाइस से दूसरी IoT डिवाइस के बीच में इंफॉर्मेशन को साझा करना या शेयर करना। तो गेटवे का मुख्य कार्य प्रोसेस डेटा, मीन्स जो प्रोसेसर हमारा डेटा को जनरेट करता है उसको नेटवर्क के माध्यम से उचित डेटाबेस या नेटवर्क स्टोरेज क्लाउड में स्थानांतरित या ट्रांसमिट करना या ट्रांसफ़र करना। दूसरे शब्दों में गेटवे डेटा के संचार में मदद करता है, एक जगह से दूसरी जगह डेटा या एक मशीन से दूसरी मशीन या एक जगह से दूसरे डेटाबेस में या क्लाउड पे डेटा भेजने के लिए गेटवे का इस्तेमाल होता है IoT इकोसिस्टम में। नेक्स्ट देखिए एप्लीकेशन। एप्लीकेशन जैसे कि मैंने बताया ये मोबाइल एप्लीकेशंस हो सकते हैं या फिर वेब एप्लीकेशंस हो सकते हैं। तो एप्लीकेशन को IoT सिस्टम में अंतिम बिंदु के रूप में माना जाता है जहां से इन IoT डिवाइसेस को कंट्रोल किया जा सकता है या फिर मॉनिटर किया जा सकता है। एप्लीकेशन उपयोगकर्ताओं में इस यूजर्स को डेटा देखने के, अगर कोई डेटा देखना चाहते हैं जो हमारे IoT सिस्टम में जनरेट किया है तो उसको एप्लीकेशंस के माध्यम से हम देख सकते हैं। उसको समझना चाहते हैं कि किस ऑर्डर में रीडिंग्स जनरेट हो रही हैं, कौन सी इंफॉर्मेशन हमारे सेंसर्स के द्वारा कलेक्ट की गई है, वो सारी चीज़ें आप देख सकते हैं। उसका विश्लेषण कर सकते हैं, मीन्स एनालिसिस कर सकते हैं। इंटरफेस प्रदान करता है, ये सारी चीज़ें देखने के लिए एक इंटरफेस प्रदान करता है ताकि आपके IoT सिस्टम के द्वारा जो जनरेटेड इंफॉर्मेशन है, डेटा है, उसको देखना और उस पर कुछ एक्शन लेने के लिए भी आपको इंटरफेस प्रोवाइड करता है एप्लीकेशन। ये एप्लीकेशन वेब एप्लीकेशन हो सकते हैं या फिर मोबाइल एप्लीकेशन हो सकते हैं जो निम्नलिखित में से एक या दोनों उद्देश्यों की पूर्ति करते हैं। एप्लीकेशन का उपयोग विशेष IoT उपकरणों को नियंत्रित करने या माइक्रो कंट्रोलर को निर्देश, मीन्स जो प्रोसेसर होता है हमारे IoT डिवाइस का, उसको माइक्रो कंट्रोलर के नाम से जानते हैं, उसको इंस्ट्रक्शंस भेजने के लिए भी इन एप्लीकेशंस का इस्तेमाल किया जा सकता है। तो यहाँ से भी एक एमसीक्यू क्वेश्चन बन सकता है कि IoT सिस्टम में एप्लीकेशंस कितने प्रकार के हो सकते हैं। तो दो तरह के एप्लीकेशंस हो सकते हैं, मोबाइल एप्लीकेशन, मोबाइल एप्लीकेशन या फिर वेब एप्लीकेशन। तो दो तरह के हो सकते हैं या फिर दोनों हो सकते हैं। वेब एप्लीकेशन भी हो सकता है उस इकोसिस्टम का, उस IoT इकोसिस्टम का, और उसका मोबाइल एप्लीकेशन और वेब एप्लीकेशन दोनों हो सकते हैं, या इन दोनों में से कोई एक भी हो सकता है। तो ये था एप्लीकेशंस। तो ये था आज की Class का लास्ट टॉपिक। आप सभी कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताइए आज की Class कैसी लगी। और IoT M4R5 का कंप्लीट कोर्स ज्वाइन करने के लिए आप हमारे GyanXp मोबाइल ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे आपको इस कोर्स के अंदर IoT का complete syllabus, detail video lectures मिलेंगे, प्लस सभी टॉपिक बेस्ड नोट्स मिलने वाले हैं। मींस आपको ये ई बुक भी आपको इस कोर्स के साथ में प्रोवाइड की जाएगी। प्लस जो O LEVEL का नया पैटर्न आया है जिसमें एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, इस पैटर्न पे आपको ढेर सारे मॉक टेस्ट, मॉडल पेपर्स भी इस कोर्स के साथ में प्रोवाइड किए जाएंगे। तो आप में से जो लोग इंटरेस्टेड हैं आप इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। इससे पहले हमने M1R5 IT tools, M2R5 web designing और M3R5 Python programming का कंप्लीट कोर्स अपने GyanXp मोबाइल ऐप पे लॉन्च कर दिया है, तो आप उसे भी चेक कर सकते हैं। आप में से बहुत से लोगों ने इन कोर्सेज को पहले से ज्वाइन किया हुआ है।
तो आप इस कोर्स को भी ज्वाइन कर पाएंगे। आप चाहे तो हमारे GyanXp Mobile App को डाउनलोड कर सकते हैं। कोई भी जानकारी चाहिए तो आप हमारे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे कॉल कर सकते हैं या फिर आप टेक्स्ट मैसेज कर सकते हैं इस कोर्स के बारे में जानकारी के लिए, या फिर O LEVEL के बारे में कोई भी जानकारी चाहिए तो आप हमें हमारे दिए गए नंबर पर कॉल कर सकते हैं। तो नेक्स्ट Class में अगला टॉपिक हम स्टार्ट करेंगे और नेक्स्ट Class का सबसे पहला टॉपिक होगा IoT इकोसिस्टम बनाने वाली विभिन्न प्रौद्योगिकियां, मीन्स कौन-कौन सी टेक्नोलॉजीज हैं जिनका इस्तेमाल किया जाता है IoT इकोसिस्टम डेवलप करने के लिए। तो बस इस Class में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट Class में, तब तक के लिए bye bye, thank you, thank you for watching.